नमस्कार मैं रांजी चोब्रा आपका फिर से हाथ दिक स्वागत करते हूं हमारे एंट चानल में नमस्कार आपकोजे अच्छा मैं आपसे कुछ सवाल करना चाहती हूं जो हमारे डारेक्ली हमारे व्योस के तरफ से हैं बेहरा सवाल है कि मेरा ओपरेशन पॉन घं शीन कर गया है यहां है और जब्हें और गल्युक्ति शीन कालने थिर्ण निकैलने के वाध चेरा ऑप्तिने खिलए और दी लिए कीज़ेशन को एंसाँ और जब भी वहाँते हैं मियांने बात करते हैं तो अटना निकालने के शो सकते हैं उस तरफ यहां बन नहीं होती है पर इस किसमें अच्छी बात यह एकिक मध्यार है तो इसका मतलब चैरे की नेस्क पाम कर रही है वह आपस इस में हो सकता है उस पर कोई दबाव हो और पर कोई प्रेशर हो या कोई वारान इंट्रक्शन होने से वो सुझ गई हो तो इसलिए वो चीरा टेडा हो गया है मुझे उमीद है कि इस समय आपके डॉक्टर ने स्टिरोड स्टार्ट कर दे होंगे और आप कुछ फिएस की फिजो थापी कराएंगे तो आपका जहरा रिकावर हो जाएगा आप भी बंद होने लगेगी आप तुरून तक में डॉक्टर से कॉंटेट करिए और वो ही आपको उची दिलाज करेंगे गर यह ठीक होने की पूरी-पूरी संभावने है वैसे सर अगर कुछ ऐसे कीस अगर आ जाते हैं चहरा तेड़ा हो जाता है तो वह क्या उमीद होती है कब तक में रिकावर हो जाएगा? इपंड करता है कि वो दुको बैस फाल्सी होती है वादर फिए वारे इन्फेक्शन वो दू तीन हफते भी ले ले लेती है अगर यह उपरेशन के कारण हो ए दबाव के कारण हो ए तो सर्जन को पता होता है कि टेरी किनस का क्या स्टेटस था बढ़ चुकिन का एक हटेड़ा हो ए तो बहुत अच्छी चांसे से हैं कि यह बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा अच्छा कुछ में मतलब ऐसा तो नहीं है कि कहीं कभी ठीक नहों पाई या फिर स्वेलिं बार बार आती रहे कभी ऐसा ऐसा चांसे से होता है और अगर यह उप्रेशन की वज़े से है तो मिल्कु नहीं लगता यह बार बर होगा वैसे डिलेड ओंसेट फेशल पालसी बहुत बहुत अच्छा प्रोगों से से और दवाईयों से और एकसाइसे से ठीक हो सब्सक्राइब बिल्कु उसकता है तो सब्से इंपोर्टन तो यह है तो चलिए यह तो एक साफ बात है कि आपको जादा चुनता करने की सुरत नहीं बस थोड़ा सबर रखे यह ठीक हो जाएगा चलिए चलिए से के थाथ हम दूसरे साध रखे चलते हैं दूसरा सवाली है कि सर मैंने दूरबीन से कान का पड़ते का OPERATION करवाया है OPERATION के 15 दि हो गए हैं पर पहले से भी कम सुनाई भी तो इसका प्लीशन है दे रहे अरे 15 इन हो है अभी तो पंदा दिन में खुछ नहीं आप अपने डॉक्टर से चेक अप करा लीजिए कोई नर्व डैमेस तो नहीं होई है वो अपने टेस्ट से बता देंगे आप एक्सपेट करिए एक से दो महीं ने या छी से आठ अपते लग जाते हैं सुनाई को जो भी इंप्रूमेंट हुआ है उस करज़र डाने में तो इत अब मैं यह पूचू कि क्या सर हमेशे दुविदा ही रहते हैं ठीक तो हो जाएगा ना सुनाई तो प्रॉपर टेर्वन शुरू हो जाएगा ना सब कुछ पर्दा लगाने को परेशन है तो दस में से आठ नो किस तो बहुत अच्छा बीए करते हैं पर अगर अगर कान की ह सर्जन से पूचे तो सर्जन आपको बेटर आपसर दे पाएगा बट कितना परसेंट है वो कहना ते बहुत मुश्किल होता है हम चलते हैं हमारे 3 सवाय के ओपर जहां पे हमारे कियों पूछ रहे है कि सर्फ कान का पदा पड़ गया था भकी अब भर गया है तो नौर्मल जब हो ओगई कान पड़न का पड़ बहुत रागया है तो नौर्मय वह पतल है तो आप इसको ही नौर्मल मानिये। जब छेट बढ़ता है तो काई की तीन लेयर होती है जो बीच की लेयर होती है फाइब्र предлаг ऑफ जब छेट भरता है तो कई लो फाइब्रिस लेयर लेयर साफिन होती है जिसवय से पर्दा पद enslaved affirmation fajr और मुझे उमीड है कि ये पर्दा भी उतना ही एरिंग उप्रूमेंट दे रहा होगा जितना नौमल पर्दा दे रहा था तो आप इसी को गॉड गिफ्ट या मान लेजिए क्योंकि ये भी काम करेगा ये इसी के साथ एक मिलता जुल्दा सवाल कि क्या दवायों से नौमल हो सकता है ये पतला पर्दा जो नौमल हो सकता है तो आप इसी को ही एक्सेट कर लेजिए तो ये पतले पड़े होने के कारण क्या सुनाई में कुछ फरक आता है थोड़ा बहुत हो सकता है बढ़ प्रैक्टिकली तो ठीक ही सुनाई देता है तो इसलिए में लगता है कि उनको कुछ जादा अधिक्छत होने चाहिए ठीक है तो अई पतला है कि अगर पतला पर्दा है तो क्या हम मतलब इयरफों जैसे लोग नॉमली यूज करते हैं या लौड म्यूजिक सुनते हैं कुछ क्या उसके लिए उसके लिए ध्यान रखना पड़ा है उनकी सेफटी के लिए इतना कर सकते हैं कि बहुत जादा ब्लो नहीं करें एयर प्र एफर्स लगा है चले इसके साथ हम अपने ही छोटे मोटे सवालों को यहीं समाप करते हैं जल्द ही नए सवालों के साथ पिर मुला कात्थ होगी नहीं देवागा थैंक्यू